आज मैं आपको बेना स्टिच किये हुए कुछ चीजों के साथ ड्रेस बनाना सिखाऊंगी इसके लिए आपको डी चाहिए एक रोटरी कटर और एक मारकर चाहिए अब आपको डी मैं इसलिए ले रही हूं क्योंकि मैं मेजरमेंट टेप छोटी ड्रेस के लिए रेक्मेंड न करेंड नेट के लिए आपको ड्रेस कैसे ड करनी है टु D्रेस जो आपको किसी भी रोंपर वगरा के उपर आप कर सकते हैं उनको नया लोग दे सकते हैं लटू बहुत ही प्यारी ड्रेस है, अभी मैंने क्या किया है, नेट को 4 लेर्स में सेट कर लिया है, और इसको आप अपने अंदाजे से 2-2 इंच भी मार्किंग करके भी आप कट कर सकते हैं, नहीं तो मैं अंदाजे से वर्थ कट करती हूँ, क्योंकि नेट में ऐसा कुछ भी कर रही हूँ इसकी, नेट की, आप अंदाजे से भी काट सकते हैं, आप मोटा भी काट सकते हैं, आप इससे पतला भी काट सकते हैं, तो फिर आपको ज़्यादा स्ट्रिप्स कट करनी पड़ेंगी, अभी देखिए मैं एक लंब सम मेजरमेंट के साथ मैं कटिंग मैट के ए बराबर strips cut कर रही हूं देखिए और इसके लिए आप देखिए मैंने अब यह फोर स्ट्रिप्स लिए अब मैं इनको किते हैं स्ट्रिप्स को पूरा सीधा भी cut कर लूँगी सिजर के help से मैं cut कर लूँगी यह मेरे पाच वक की सिजर है अब देखिए अब यह अब यह पर ले करने के बाद उसे दो चीजों में टाय करना है आप देखिए यह स्ट्रिप आपको क्या करना है फ्रेंज यह स्ट्रिप ऐसे पकड़नी और इसके दोनों पॉइंट्स इसके अंदर से पास-on करने हैं तो एक नौट बन जाएगी नौट बनने के बाद आप ऐसे ही और भी स् देखिए मैंने इसको दोनों को ऐसे पकड़ा और इसके बीच में से दोनों को क्रॉस कर दिया दोनों स्ट्रिप्स को जो भी फोल्डिंग पे थी अब देखिए कितनी स्मार्ट सी एक नौट बन गई है इसके उपर ऐसे ही आपको पूरे के पूरा वेस्ट के नौट बान देनी है बहुत अराम से आप बराबर लीजिए दोनों को और देखिए फिर से इसको ऐसे ही पुल करते जाएगे आप पहले ही टाइट मत कीजिए बाद में जब आपको लगेगा कि आपको फाइनल प्रोड़क्ट एक दम सही है वेस्ट वगेरा तो इसको आप कर सकते हैं देखिए मैं एक और करके आपको दिखा रही हो देखिए बिल्कुल बिल्कुल मैंने लूज छोड़ी हुई अभी इतना टाइट नहीं करा है देखिए आप मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है अभी देखिए मैंने इसको कंप्लीट कर लिया लड़ू जी की वेस् दिखाऊंगी देखिए कितना स्मार्ट लोक आ रहा है यह पॉफेक्ट है एकदम पॉफेक्ट है और इस ड्रेस में एक खासियत है कि इस्टिबल आप कितना भी से लूज और टाइट कर सकते हैं इसके नॉट्स को आगे पीछे कर सकते हैं अब देखिए यह 0 mm का एलास्टिक ह है एक्ट्रा वेस्टेज है मैं उसको कट कर दूंगी एक काम आप कर सकते हैं कट करने के बाद इस पर थोड़ा सा फैविकॉल लगा के सुखा सकते हैं ताकि यह नॉट्स दुबारा कभी नहीं खुलेंगे वाश के बाद भी नहीं खुलेंगी तो देखिए अब मैं इनके उपर इसे और डेकोरेट करने के लिए मेरे पास रेडी मेट फ्लावर्स हैं चोटे चोटे साटें के वो मैं कहीं कहीं एक एक लूप छोड़ के मैं उसे किते लग दूंगी वैसे लोग स्टिक करते हैं लेकिन मैं लडू जी की कोई भी ड्रेस पे कुछ भी स्टिक नहीं कर स्टिच करें एक और चीज में आपको बहुत अच्छा पॉइंट आऊंगी कि आप जब भी नेट के उपर या पतले फैबरे के उपर कुछ भी स्टिच करते हैं तो आप जब उसे लास्ट में पका करते हैं उसे फाइनल नॉट देते हैं तो उसके नॉट देने के बाद आप इसके उपर फ्लावर्स भी स्टिच कर सकते हैं आप इसमें एक हार्ड नेट आती है वो भी सकते हैं लेकिन मैं नहीं लेती देखिए कितना सुंदर लोग काया मेरी टूटू ड्रेस का अब मैं इसको मल्टी पॉपस यूज कर सकते हूं मेरा जब भी मन करेगा किरिन से कम इतना ही मेजर्मेंट लीजिए सारी ड्रेस बनाने के लिए। उसके बाद आप अपने लड्यू जी का मेजर्मेंट लीजिए। तो उसके बाद आप ट्रिम कर सकते हैं। आप देखिए मैं इनको टुछ लिएँ और कितना कंफरटेबल और कितना स्मार्ट लग रहे हैं आप इसे रॉमपर के उपर पहना सकते हैं आप इसे नैपी के उपर पहना सकते हैं देखिए कितना सुन्दर लुक का रहा है